प्यारे बच्चों, जैक द्वारा मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिया गया था और उसमें से हम लोग क्लास ट्वेल्थ के लिए अर्थशास्त्र का मॉडल सॉल्यूशन सारा कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम लोग इतिहास के मॉडल सॉल्यूशन को देख रहे हैं, जिसमें से पहले पार्ट के वीडियो में ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को मैंने बता दिया है। ये सब्जेक्टिव प्रश्न है, वीडियो तीन पार्ट में रहेगा। ये दूसरा पार्ट है, इसमें हम लोग लघु उत्तरीय और अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे। देर न करते हुए आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने मित्रों तक जरूर शेयर करें। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। सब्जेक्ट इतिहास है, विषयनिष्ठ प्रश्न है, चालीस नंबर का ये आपका आएगा, निर्देश पढ़ लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है आपका, गोपुरम से आप क्या समझते हैं? तो गोपुरम या गोपुर, जिसे विमानम भी कहते हैं, एक स्मारकीय अट्टालिका होती है, प्रायः शिल्प सज्जित एवं अधिकतर दक्षिण भारत के मंदिरों के द्वार पर स्थित होता है। ये जो गोपुरम है वो मंदिर के द्वार पर नक्काशी बनाया जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, आयनगर व्यवस्था से आप क्या समझते हैं? तो विजयनगर काल में ग्रामीण प्रशासन की एक अन्य महत्वपूर्ण विशेषता आयंगर व्यवस्था थी। इस व्यवस्था के अनुसार एक स्वतंत्र इकाई के रूप में प्रत्येक ग्राम को संगठित किया जाता था, जिस पर शासक के लिए बारह शासकीय व्यक्तियों को नियुक्त किया जाता था। इस बारह शासकीय अधिकारियों के समूह को ही आयंगर कहा जाता था। तीसरा है, अकबर का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो अकबर का जन्म पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी को अमरकोट सिंध पाकिस्तान में हुआ था। चौथा है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के मुख्य भूमिका निभाने वाले चार महापुरुषों के नाम लिखिए। तो भगत सिंह, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक। पांचवा है, डांडी किस राज्य में स्थित है? तो ये गुजरात राज्य में स्थित है। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, भोगवा नदी के किनारे स्थित है, भोगवा नदी को याद रखिएगा। सातवां है, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो वे थे हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अगला है क्वेश्चन, पांच गो आपको इसे देना है। आठवां क्वेश्चन है, मौर्यकालीन इतिहास के प्रमुख स्रोतों का संक्षिप्त विवरण कीजिए। तो मौर्य इतिहास के बारे में दो प्रकार के स्रोत उपलब्ध है। मतलब स्रोत मतलब होता है कि मौर्यकालीन सभ्यता को हम लोग कैसे जानते हैं, तो उसके स्रोत उपलब्ध है क्या? पहला है एक साहित्यिक और दूसरा पुरातात्विक। साहित्यिक स्रोतों में कौटिल्य का अर्थशास्त्र, विशाखादत्त का मुद्रा राक्षस, मेगास्थनीज की इंडिका, बौद्ध साहित्य और पुराण है। और पुरातात्विक स्रोतों मतलब जिसको खुदाई में जो मिला है में अशोक के शिलालेख और अभिलेख और वस्तुओं के अवशेष जैसे चांदी और तांबे के छेद किए हुए सिक्के शामिल है। तो इससे हम लोग को मौर्यकालीन सभ्यता का पता चलता है। फिर है त्रिपिटक के विषय में आप क्या जानते हैं? तो त्रिपिटक जिसको हम लोग पाली, त्रिपिटक, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है तीन पिटारी, तो बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ है। ये जो त्रिपिटक है ये बौद्ध धर्म का प्रमुख ग्रंथ है, जिसे सभी बौद्ध संप्रदाय, बौद्ध संप्रदाय मतलब बौद्ध जो धर्म था वो बहुत भागों में बट गया, तो सभी बौद्ध संप्रदाय, पहला है महायान, थेरवाद, वज्रयान, मूलसर्वास्तिवाद आदि मानते हैं। यह बौद्ध धर्म के प्राचीनतम ग्रंथ है जिसमें भगवान बुद्ध के उपदेश संग्रहित है। यह ग्रंथ पाली भाषा में लिखा गया और विभिन्न भाषाओं में अनुवादित है। दसवां है सविनय अवज्ञा आंदोलन के दो कारण लिखे। तो दो कारण है। पहला कारण है साइमन कमीशन का बहिष्कार। तो साइमन कमीशन के बहिष्कार और जनता के उत्साह को देखते हुए कांग्रेस नेताओं को यह विश्वास हो चुका था कि अब जनता आंदोलन हेतु तैयार है। दूसरा है सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो इसके प्रारंभ होने का एक कारण यह भी था कि सरकार ने नेहरू समिति की रिपोर्ट को ठुकरा दिया था। मतलब सरकार यहाँ अंग्रेजों ने नेहरू समिति रिपोर्ट को ठुकरा दिया था, जिसके कारण आंदोलन हुआ। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है मुगल कालीन चित्रकला की क्या विशेषता थी? तो भारत में मुगल चित्रकला की शुरुआत हुमायूं के शासनकाल में विकसित हुई थी। मुगल कालीन चित्रकला सोलहवीं शताब्दी से लेकर अठारहवीं शताब्दी के मध्य के काल को माना जाता है। मुगल चित्रकला अकबर, जहांगीर और शाहजहां के शासनकाल में उनका बहुत विकास हुआ था। मुगल कालीन चित्रकला की कई विशेषताएं हैं जो निम्नलिखित है। पहला है मुगल कालीन चित्रकला को मुख्य तीन भागों में बांटा गया था। दूसरा, मुगलकालीन चित्रकला की यह सबसे बड़ी विशेषता थी कि यह चित्रकला वास्तविक दृश्य को विधान करती थी। तीसरा है यह चित्रकला जीवन के सभी रंग के साथ प्रभाव दिखाती थी। चौथा, एक लघु चित्रकारी थी। और लास्ट है यह रंग संयोजन को चमक दमक आदि के साथ बनाया जाता था। बारहवां नंबर क्वेश्चन है दीन ए इलाही पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखे। तीन नंबर का क्वेश्चन है बच्चों, तो ज़्यादा लंबा लंबा आंसर नहीं दिए हैं आप लोग को, ताकि आप लोग को याद करने में सुविधा हो। पहला है दीन इलाही का टिप्पणी। दीन इलाही पंद्रह सौ बेरासी ईस्वी में, यहाँ ईस्वी हो जाएगा, बेरासी ईस्वी में मुगल सम्राट अकबर द्वारा प्रस्तावित धार्मिक विश्वासों की एक प्रणाली थी। दूसरा, यह सभी प्रमुख धर्मों की शिक्षाओं और मान्यताओं पर आधारित था। तीसरा, यह सभी, सभी प्रमुख धर्मों के प्रतिनिधियों ने इबादत खाना में आस्था के सवालों पर चर्चा की। फिर अकबर ने महसूस किया कि कोई भी एक धर्म पूरी सच्चाई पर कब्जा नहीं कर सकता है और इसलिए उसने इन गुणों को दीन ए इलाही में जोड़ा। और लास्ट पॉइंट है, इसकी स्वीकृति में ना कोई बाध्यता थी, ना पुरस्कार, ना दंड और ना धार्मिक संस्थाओं की स्थापना थी। तेरह नंबर क्वेश्चन है, प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के मुख्य स्रोतों के नाम लिखे। तो इतिहास को हम लोग कैसे जानते हैं, तो इसको जानने के लिए जो स्रोत है इसको तीन भागों में बांटा गया है, पुरातात्विक स्रोत, साहित्यिक स्रोत और विदेशी लेखकों एवं यात्रियों के विवरण। तो पुरातात्विक स्रोत में क्या है, तो पुरातत्व उन भौतिक वस्तुओं का अध्ययन करता है जिनका निर्माण और उपभोग मनुष्य ने किया है। अतः वे समस्त भौतिक वस्तुएं जो अतीत में मनुष्य द्वारा निर्मित एवं उपभोग की गई है, वे सभी वस्तुएं पुरातत्व के अंतर्गत आती है, पुरातात्विक स्रोत कहलाती है। विद्वान पुरातात्विक स्रोतों को बहुत अधिक प्रमाणिक मानते हैं क्योंकि पुरातात्विक स्रोतों में लेखक कोई गड़बड़ी नहीं कर सकता है। पुरातात्विक स्रोत सामग्री को छह भागों में बांटा जा सकता है। पहला अभिलेख, दूसरा सिक्के, फिर स्मारक, मुहरे, कलाकृतियाँ, मिट्टी के बर्तन, उपकरण, आभूषण। दूसरा है साहित्यिक स्रोत। तो साहित्यिक स्रोत वे स्रोत है जो साहित्यिक अर्थात पुस्तकों के माध्यम से प्राप्त होती है। यह साहित्यिक, धार्मिक, लौकिक एवं विदेशी लेखकों की लेखनी से प्राप्त है। लौकिक क्या हम लोग अपने देश का, अपने देश के साहित्यिक और विदेशी लेखकों के लेखनी से प्राप्त है। प्राचीन भारतीय इतिहास के साहित्यिक स्रोतों को दो वर्गों में विभक्त किया जा सकता है। पहला है धार्मिक साहित्य और दूसरा है ऐतिहासिक एवं समसामयिक साहित्य। तीसरा है आपका विदेशी लेखकों एवं यात्रियों के विवरण। तो भारतीय इतिहास के अनुशीलन से विदित है कि प्राचीन काल से ही विभिन्न परियोजनों से प्रेरित होकर भारत भूमि के भ्रमण हेतु अनेक विदेशी यात्री भारत आए, जिनमें से कई विदेशी आक्रांताओं के साथ कई विदेशी राजदूतों के रूप में और कई व्यापारी के रूप में, कई पर्यटक के रूप में तथा कई अपनी ज्ञान पिपासा को मिटाने भारत यात्रा पर आए और उन्होंने अपने अनुभव एवं संस्मरणों को लिपिबद्ध किया, जो कि भारतीय इतिहास पर व्यापक प्रकाश डालते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है, किताब उल हिंद के विषय में आप क्या जानते हैं? तो किताब उल हिंद अल बरूनी द्वारा रचित एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। यह मौलिक रूप से अरबी भाषा में लिखा गया है तथा बाद में यह विश्व की कई प्रमुख भाषाओं में भी अनुवादित किया गया है। यह एक विस्तृत ग्रंथ है जो धर्म और दर्शन, त्योहारों, खगोल विज्ञान, कीमियों, रीति रिवाजों तथा प्रथाओं, सामाजिक जीवन, भार तौल तथा मापन विधियों, मूर्तिकला, कानून, मापतंत्र विज्ञान आदि विषयों के आधार पर 80 अध्यायों में विभाजित है। भाषा के दृष्टि से लेखक ने इसे सरल व स्पष्ट बनाने का प्रयास किया है। अल बरूनी ने प्रत्येक अध्याय में समानता, हालांकि हमेशा नहीं, एक विशिष्ट शैली का प्रयोग किया है। वह प्रत्येक अध्याय को एक प्रश्न से प्रारंभ करता है, इसके बाद संस्कृतिवादी परंपराओं पर आधारित वर्णन है और अंत में अन्य संस्कृतियों के साथ एक तुलना की गई है। आज के कुछ विद्वानों का तर्क है कि अल बरूनी का गणित की ओर झुकाव था, इसी कारण ही उसकी पुस्तक जो लगभग एक ज्यामितीय संरचना है बहुत ही स्पष्ट बन पड़ी है। अब खंड ग है बच्चों, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में महात्मा गांधी के योगदानों का वर्णन करें। तो थोड़ा सा ये लंबा हो जाएगा, इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देख लेते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले आज्ञा दीजिए, बाय बाय।